अंधविश्वास एक ऐसा विश्वास है जिसका कोई उचित कारण नहीं होता। एक छोटा बच्चा अपने घर, परिवार और समाज में जिन परंपराओं, मान्यताओं को बचपन से देखता और सुनता आ रहा होता है, वो भी उन्हीं का अक्षरांश पालन करने लगता है। ये अंधविश्वास उनके मन मस्तिष्क में इतना गहरा असर छोड़ देता है कि जीवन भर में वो इन अंधविश्वासों से बाहर नहीं आ पाता। एक ऐसा ही अंधविश्वास फांसी के फंदे को लेकर भी प्रचलित है। आपके मन में भी अक्सर ये सवाल उठते होंगे कि आखिर जिस फांसी के फंदे पर दोषियों को लटकाया जाता है, उस रस्सी का क्या किया जाता है। आमतौर पर हमारे देश भारत में फंदे को जला दिया जाता है, लेकिन इस फंदे को लेकर दुनिया के दूसरे कई देशों में तमाम तरह के अंधविश्वास प्रचलित रहे हैं। फांसी की रस्सी को लेकर यह अंधविश्वास भी उसी वक्त से है, यानी 10वीं सदी से जारी है। दरअसल ब्रिटेन में जब फांसी दी जाती है तो इस रस्सी को जल्लाद को दे दिया जाता था, लेकिन इसके बाद यह अंधविश्वास लोगों में फैल गया कि अगर इस रस्सी के टुकड़े को घर पर रखें या फिर इसके एक टुकड़े का लॉकेट पहने तो इससे किस्मत पलट सकती है। इतिहास में इस बात का उल्लेख भी मिलता है कि ब्रिटेन में जल्लाद इन रस्सी के टुकड़े करके उसे बेच देते थे और लोग भी खुशी खुशी उन्हें खरीदते थे। हालांकि साल 1965 में ब्रिटेन में फांसी पर रोक लगा दी गई। इतना ही नहीं, जब ब्रिटेन में फरसे से धड़ और सिर को अलग करके मौत की सजा दी जाती थी तो उस समय लोगों में यह अंधविश्वास था कि मृत्युदंड पाए शख्स के शरीर के अंग अगर रखे जाएं तो इससे न केवल आप बीमारियों से दूर रह सकते हैं, बल्कि ये सौभाग्य भी लाता है। जब किसी को ये सजा दी जाती थी तो अपने घरों से ऐसे कपड़े लोग लाते थे जिससे वो इन कपड़ों को खून में डुबो सके। लोगों का ये विश्वास था कि इस कपड़े को घर में रखने से भाग्य बेहतर काम करेगा। ब्रिटेन और यूरोप के देशों में एक अंधविश्वास ये भी था कि अगर कोई फांसी के इस्तेमाल किए जा चुके फंदे को छू ले तो त्वचा, पेट और गले की कई बीमारियों से उसे छुटकारा मिल सकता है। आमतौर पर भारत में ये रस्सी जल्लाद को ही दे दी जाती है और या जल्लाद इसे ले जाता है। साल 2004 में जब नाटा मल्लिक जल्लाद ने रेप और मर्डर के दोषी धनंजय चटर्जी को फांसी पर लटकाया था तो उसने इस रस्सी के टुकड़ों से बहुत कमाई की थी। उस वक्त बंगाल में न जाने कैसे ये अंधविश्वास फैल गया कि फांसी की रस्सी का लॉकेट पहनने से किस्मत पलटती है। अगर आपके पास नौकरी नहीं है तो रोजगार मिल जाता है, अगर कर्ज में दबे हैं तो उससे छुटकारा मिल जाएगा और अच्छे दिन शुरू हो जाएंगे।
इस तरह की बातें कोलकाता में फैलने के बाद नाटा मल्लिक के घर के आगे रस्सी लेने वालों की भीड़ लगने लगी। Bureau report.